आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, so today our question is limit n tends to infinity 1 plus 1 plus 1 by 2 plus 1 by 3 plus n so on the plus 1 by n whole upon में n square to the whole power of n। ठीक है, तो हमें क्या करना है, इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। हमारे पास ये गिवन क्या है, limit n tends to infinity 1 plus, ये क्या गिवन है, ये है 1 plus 1 by 2 plus 1 by 3 plus n so on the plus 1 by n whole upon में n square to the whole power of n, right. तो यहाँ से अगर हम n की लिमिट लगाते हैं तो देखो ये जो वैल्यू है ये, ये क्या हो जाएगी, ये ज़ीरो हो जाएगी और ये वन प्लस ज़ीरो की power infinity that is one to the power infinity का फॉर्म बना रहा है। यहाँ पे अगर हम देखें तो ये वन की पावर इन्फिनिटी का फॉर्म आ रहा है हमारा। और जब भी हमारे पास वन की पावर इन्फिनिटी का फॉर्म होता है तो हम इसको कैसे लिखते हैं, इसको हम ई की पावर में लिखते हैं, क्योंकि देखो अगर वन की पावर इन्फिनिटी का फॉर्म है और हमारे पास ऐसे लिमिट गिवन है, limit x tends to a function of x की whole power of g x ऐसे गिवन है और ये वन की पावर इन्फिनिटी का फॉर्म बना रहा होता है, तो इसको हम लिखते हैं ई की power limit x tends to a function of x minus one into g of x. ठीक है, इसको हम इस टर्म में लिखते हैं इसको सॉल्व करने के लिए। ठीक है, तो यहाँ से अगर हम देखें तो वन प्लस में है तो ये हो जाएगा e की power limit n tends to infinity function of x, function of x पूरा है ये, function of x minus one, तो ये हो जाएगा one plus one plus one by two plus one by three plus and so on the plus one by n whole upon में n square minus one into g of x that is n, right. Plus one minus one आपस में कैंसिल हो जाएगा, ये n से एक n कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास बचेगा क्या, ये हो जाएगा हमारे पास e to the power of limit n tends to infinity, ये हो जाएगा one plus one by two plus one by three plus n so on the plus one by n to the whole power whole by n, right. अब हमें क्या करना है, इसको सॉल्व करना है। ठीक है, तो इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, देखो ये थोड़ा टिपिकल है, तो इसको हमें समझने के लिए हम क्या करेंगे, देखो n ये है हमारे पास one plus one by two plus one by three, one plus one by two plus one by three plus and so on the plus one by n है। तो देखो यहाँ से अगर हम इसको इक्वेशन वन डाल देते हैं, ठीक है, अगर हम यहाँ से समझने की कोशिश करें तो ये n जो है इसको हम one plus one plus one plus and so on the n times one लिख सकते हैं, राइट। ठीक है, n टाइम्स वन लिख सकते हैं इसको, और ये भी हमारा n टाइम्स है, one plus one by two plus n so on the one by n, ये n टाइम्स है, ये भी n टाइम्स है। तो यहाँ से अगर हम देखें तो हम यहाँ से ये कह सकते हैं हमारे पास कि ये one plus one plus one plus and so on the plus one जो है वो ग्रेटर देन है one plus one by two plus one by three plus and so on the one by n से, इसकी वैल्यू हमारी ज़्यादा होगी, राइट। ठीक है, ये हम कह सकते हैं।
दैट मीन्स यहाँ से हम ये कह सकते हैं कि one plus one by two plus one by three plus and so on the plus one by n whole upon में इसको नीचे ले जाएँ, one plus one plus one and so on the plus one n times, ठीक है, ये जो होगा वो लेस देन होगा वन के, राइट, ये वन से लेस देन होगा, ठीक है, तो मतलब ये वैल्यू जो होगी वो वन से छोटी होगी, राइट, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे लिमिट लगाते हैं, n tends to infinity limit लगाते हैं, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो के इक्वल आ जाएगी। हमें पता है जीरो से बड़ा और वन से छोटे के बीच में कोई भी उस पर हम limit n tends to infinity लगाते हैं तो उसकी वैल्यू क्या होगी, जीरो के इक्वल होगी। तो यहाँ पे अगर हम इसकी बात करें, that is limit n tends to infinity 1 plus 1 by 2 plus 1 by 3 plus and so on the plus 1 by n whole upon में n, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, zero, and zero is less than one, तो ये तो सेटिस्फाई कर रहा है, राइट। तो इसकी वैल्यू हमारी क्या आ गई, अगर हम यहाँ पे लिमिट लगाएंगे तो बाय इक्वेशन वन से हम ये कह सकते हैं, बाय इक्वेशन वन हम ये कह सकते हैं कि e to the power of limit n tends to infinity, ये क्या वैल्यू आ जाएगी, ये one plus one by two plus and so on the plus one by n by n, ये हाँ तो हमारा जीरो दे देगा, और ये लिमिट लगते ही और ये वैल्यू क्या आ जाएगी, e की पावर जीरो, एंड e की power zero is one, and that is our answer, ठीक है, ये हमारा आंसर आ गया। तो इसकी वैल्यू सॉल्व होके क्या आ जाएगी, वन के इक्वल आ जाएगी, ठीक है। बस हमें यहाँ पे ये समझना पड़ेगा कि ये हमारा लेस देन वन होगा, जिस पर लिमिट लगाते ही ये वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो हो जाएगी, क्योंकि डिनोमिनेटर जो है वो डोमिनेट कर जाएगा न्यूमरेटर को, और डिनोमिनेटर बड़ा होने की वजह से ये वैल्यू क्या हो जाएगी, जब वन अपॉन इन्फिनिटी आएगा, वन अपॉन इन्फिनिटी क्या देता है, जीरो, ठीक है, तो यहाँ से ये वैल्यू आ जाएगी, बिकॉज हमें पता है वन अपॉन इन्फिनिटी जीरो होता है, और ये बड़ी वैल्यू है तो नीचे इन्फिनिटी आएगी और ऊपर छोटी वैल्यू होने की वजह से वन अपॉन इन्फिनिटी की वजह से ये टर्म हमारा क्या हो जाएगा, जीरो के इक्वल आ जाएगा। तो ये ई की पावर जीरो हो जाएगा, जिससे हमारी वैल्यू क्या आ जाएगी, वन, और तो इसके लिमिट, इसकी वैल्यू लिमिट की क्या आ जाएगी, वन के equal, and this is the answer, ठीक है, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।